हेलो एवरीवन, laxya rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे गणेश चतुर्थी पर modak. किस तरीके से जल्दी से बनाकर तैयार कर सकते हैं हम। हमारा वीडियो पूरा देखिए। यदि अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये मैंने एक कढ़ाई लिया है, अभी इसको मैंने गैस पे नहीं रखा है। इसमें हम दो कप के करीब दूध ऐड करेंगे। दो कप दूध लिया है और इसमें हम मिल्क पाउडर ऐड कर रहे हैं। चार कप करीब हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। दो कप दूध लिया है तो इसमें चार कप मिल्क पाउडर ऐड किया है और इसको हमें गैस पे नहीं रखना है, पहले इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, बाद में हमें इसे गैस पे रखना है। अच्छे से पहले दूध के साथ मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा मैं इसमें एक टेबलस्पून घी ऐड कर रही हूँ। अब हम इसको अच्छे से लगभग पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसको गैस पे चढ़ाएंगे। गैस को मैंने ऑन कर लिया है और धीमी आंच पे हमें इसे पकाना है। ये मैंने चीनी लिया है, चीनी मैंने कम यूज़ किया है क्योंकि मिल्क पाउडर वैसे ही मीठा होता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा चीनी ऐड किया है। आप अपने हिसाब से चीनी ऐड कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने लगातार चलाते हुए इसे चीनी को अच्छे से घोल लिया है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने लगभग पाँच मिनट तक अच्छे से पकाया था। ये डो फॉर्म में आ रहा है और इसको हमें लगातार चलाते हुए पाँच मिनट और पकाना है। ये कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट हो गई होगी तब तक हमें इसे पका लेना है। तो आप देख सकते हैं गैस को हम ऑफ कर लेंगे। डो हमारा अच्छे से तैयार हो गया है और इसको ठंडा होने के लिए रख लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैंने प्लेट में निकाल लिया था और मिश्रण हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो ये मैंने तीन भाग में कर लिया है मिश्रण को और दोनों में मैं कलर ऐड कर रही हूँ। ये मैंने ऑरेंज कलर लिया है और ये ग्रीन कलर। इसमें हम थोड़ा सा गुलाब जल ऐड करेंगे। आप चाहो तो केवड़ा जल भी ले सकते हैं इस तरीके से।
ये ऑरेंज कलर वाले को मैंने अलग प्लेट में ले लिया है और थोड़ा सा हाथ में घी लगा लिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करना है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने तीनों को भी इस तरीके से अच्छे से गूंथ कर डो बना लिया है। बहुत ही सॉफ्ट डो हमारा बनकर तैयार हुआ है। ये मैंने मोदक मोल्ड लिया है और इसमें थोड़ा सा मैं घी लगा लूँगी, इससे हमारा मोदक है वो इजली निकल जाएगा। अब हम इसमें मिश्रण ऐड करेंगे। पहले मैं ये वाइट वाला, बिल्कुल भी इसमें मैंने कलर नहीं ऐड किया था, इसका कलर है वो वाइट ही है और इसको मैं इसमें भर लूँगी और अच्छे से प्रेस करते हुए इसको भरना है। बिल्कुल भी खाली जगह नहीं होनी चाहिए, नहीं तो मोदक का शेप अच्छा नहीं आएगा। इसको इस तरीके से प्रेस करते हुए मैं इसमें अच्छे से मिश्रण भर लूँगी और थोड़ा ज़्यादा है इसको हम हटा लेंगे। जो ये पिन है इसको हम निकालेंगे और हल्के हाथ से इसको खोलना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने मोदक बनाकर तैयार किया है। बहुत ही अच्छा कलर है इसका। अब हम थोड़ा सा ग्रीन कलर है इसमें ऐड करेंगे, इस तरीके से रख लेंगे और ऊपर से हम वाइट ऐड करेंगे। इससे है वो डबल कलर आ जाएगा और बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा ये colorful modak. तो ये आप देख सकते हैं, इसका कलर आप देख सकते हैं कितना ये मोदक प्यारा लग रहा है, बहुत ही अच्छा और खाने में भी बहुत टेस्टी है। इस तरीके से हमें सारे मोदक बनाकर तैयार करेंगे। ये आप देख सकते हैं मैंने सारे मोदक बनाकर तैयार कर लिए हैं। हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। यदि ऐसा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दूसरी वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।